हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं हर बार की तरह फिर आपके साथ कुछ यूज़फुल Kitchen tips शेयर करने जा रही हूँ, जो मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं। I hope कि आपके लिए भी यूज़फुल होंगे। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, आज की हमारी पहली टिप्स कौन सी है। तो फ्रेंड्स, पहली टिप्स है मेरी लहसुन को लेके। लहसुन को छिलने को लेके फ्रेंड्स मैंने बहुत सारे टिप्स ऑलरेडी शेयर किए हुए हैं और मैं आपके साथ बहुत सारे ऑप्शन शेयर करती हूँ ताकि आपको जो ईजी लगे आप उसे ट्राई कर सको। तो देखिए, सबसे पहले मैंने एक खड़ा लहसुन ले लिया है और उसको इस तरीके से कट कर लिया है। आप इस तरीके से जितना चाहो उतना लहसुन लेके इस तरीके से कट कर लो, ठीक है। आप सोच रहे होंगे कट करने से कैसे इसके छिलके निकलेंगे, कैसे इसको क्लीन करना है। तो देखते जाइए, आप जब देखोगे ना तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और सबसे बड़ी बात, इससे आपके हाथों में कोई जलन भी नहीं होगी। जैसे कि मोस्टली लहसुन छिलने के बाद जलन होती है ना, तो जलन और इरिटेशन भी नहीं होगी हमारे हाथों में और नाखूनों में। तो यहाँ मैंने आपको एक करके दिखाया है, बाकी आप चाहे जितना चाहो उतना छिलके रख सकते हो, हफ्ते भर के लिए रख सकते हो। और अगर आपको बल्क में खाना बनाना है, उसमें लहसुन की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है, तो भी आप इस टिप्स को ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच आटा डाल लिया है, जो हम नॉर्मल रोटी के लिए यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक लहसुन लिया था मैंने, तो मैंने इसमें एक चम्मच आटा डाला है। इस रेशियो से आप जितनी क्वांटिटी ले रहे हो थोड़ा बहुत उसमें कम ज़्यादा आप कर सकते हो, जैसा आपको लगे कि इतने में हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको हाथों से थोड़ा मसल लेना है। इससे आपको ना देखोगे जो छिलके हैं ना वो सारे अलग हो जाएँगे। अभी आपको प्रॉपर तरीके से दिखाई नहीं दे रहा होगा, बस इस तरीके से आप हाथों को मसलते जाना और देखना आपको रिजल्ट्स इतने अच्छे मिलने वाले हैं ना, जो आपको कहीं भी इतना क्विक तरीका नहीं मिलेगा। तो देखिए, मैंने इस तरीके से फिर इसको झाड़ लिया है, जिससे सारा छिलका निकल आएगा। और उसके बाद क्या करना है, एक छन्नी होती है जिसमें आपको इस लहसुन को रख लेना है। चाहे सब्जी काटने की छन्नी हो, चाहे ऐसे ग्रेटर टाइप का हो ना जिसमें बारीक बारीक होल्स हो, उसको आप ले सकते हो। अब जैसे कि मैंने ये अपना ग्रेटर ले लिया, अब हम नल टैप के नीचे इसे वॉश कर लेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, सारे लहसुन के छिलके अलग हो गए थे और लहसुन एकदम अच्छे से प्रॉपर छिला गया। अब आप इसे कपड़े में ड्राई करके अच्छे से अपना टिश्यू पेपर लगा के बॉटल में भर के रख लीजिए। हफ्ते भर आपका ये बहुत अच्छा वर्क करता है। है ना यूज़फुल टिप्स, ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स, आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स है फ्रेंड्स कैंची को लेके। कैंची फ्रेंड्स हर घर में यूज़ होता है, बट आप देखते होंगे रखे रखे ना ये गंदा भी हो जाता है, साथ ही साथ इसमें जंग भी लग जाता है। और जंग लगने से ना कैंची बहुत गंदा दिखता है और अच्छे से आ, मतलब ख़राब होता जाता है। तो इसे ठीक करने का आज मैं आपके साथ इसे बहुत अच्छा हैक शेयर करूँगी, जिससे आप चुटकियों में इसे क्लीन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको लेना है हार्पिक। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने पहले भी आपको वीडियोज़ में बताया है कि मैं एक हार्पिक अपने किचन की क्लीनिंग के लिए ज़रूर रखती हूँ। आप देखते होंगे प्लास्टिक के जो कंटेनर्स होते हैं बाथरूम वगैरह में ना, वो सब भी इससे बहुत अच्छे क्लीन होते हैं।
तो देखिए मैंने इसे थोड़ा सा कैंची में डाल लिया है। उसके बाद आपको ना स्टील का जो स्क्रबर होता है ना वो ले लेना है। अच्छा, स्टील का स्क्रबर इसलिए लेना है फ्रेंड्स क्योंकि स्टील के स्क्रबर से क्लीनिंग भी अच्छी होती है। साथ ही साथ दूसरा फ़ायदा ये होता है कि अगर आपके कैंची में धार कम है तो जब आप इससे क्लीन करोगे ना तो ये इससे आपका जो रगड़ाता है, जो हम घिसते हैं साफ़ करते समय, उससे ना ये इसकी धार भी काफ़ी शार्प होती है। क्योंकि ये जो जूना होता है ये स्टील का होता है और इससे शार्पनेस बहुत अच्छी होती है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया है तो आप ट्राई करके देखना। अगर आपकी कैंची में धार कम हो रही है तो आप एक बार मार्केट जाने से पहले ये वाली टिप्स ज़रूर ट्राई करके देखना। आपकी जो सीज़र की धार है ना वो अच्छी खासी शार्प हो जाती है और आपको बेकार के पैसे भी खर्च करने नहीं पड़ते हैं और अपना समय भी वेस्ट करना नहीं पड़ता है। अच्छा, उसे मैंने धो लिया था, उसके बाद देखिए मैंने वॉश करके पोंछ लिया है। अब आप देख सकते हो कितनी चमक आ गई है, सारी गंदगी कैंची की निकल आई है। अच्छा, लोहे का सामान कोई भी रहे फ्रेंड्स, आप इस तरीके से डायरेक्टली वॉश करके नहीं रखना, नहीं तो उसमें वापस से जंग लगेगा और आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो उससे पहले आपको क्या करना है, अच्छे से पोंछ के थोड़ा सा टिश्यू पेपर में ऑयल ले लेना है और इस तरीके से इसको मल देना है। फिर आप देखोगे जैसा आपने रखा है ना, आपको आपकी सीज़र ऐसे ही मिलेगी, एकदम नीट एंड क्लीन और कोई भी इसमें जंग नहीं लगेगा। तो टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी अगली टिप्स क्या है। तो फ्रेंड्स अगली टिप्स है इस तरह के जो पिलर होते हैं उसको लेकर। देखिए पिलर कितना गंदा हो रखा है और इसे क्लीन करना ना बहुत ही मुश्किल टास्क होता है। इसके लिए आपको ब्रश लेना पड़ता है और दुनिया भर की चीज़ें आपको करनी पड़ती है। बट आज मैं आपके साथ एक सिंपल सा हैक शेयर करूँगी जिससे आलू का जो पटेटो पिलर होता है उसे आपको वॉश करना बहुत अच्छा इजी हो जाएगा, साथ ही साथ इसकी जो धार है ना वो भी शार्प हो जाएगी। तो आज की वीडियो फ्रेंड्स एकदम बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, आपके जो रोज़ के काम होते हैं ना उसको आसान बनाएगा, साथ ही किचन में हम अपने काम को ना अच्छे से स्मार्ट तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें वाइट वाला कोलगेट ले लिया, आपको वाइट वाला कोलगेट लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स इस तरह का एल्यूमिनियम फॉइल हम अपने घर में रखते हैं, कोई भी चीज़ हमको पैक करनी होती है या फिर ऐसे भी इसको रख, हर कोई रखता ही है। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा एल्यूमिनियम फॉइल का ले लेना है, रोल करना है और इससे इसको घिसते जाना है। ना किसी ब्रश की ज़रूरत है ना किसी और चीज़ की, बस आपको ये ले लेना है एल्यूमिनियम फॉइल रोल करके और इस तरीके से घिसते जाना। आप देखोगे ना इतने अच्छे से ये क्लीन भी करता है, साथ ही साथ अगर पिलर की धार कम हो गई है तो ये पिलर की धार को भी बढ़ाता है, क्योंकि एल्यूमिनियम फॉइल में कुछ ऐसे एलिमेंट्स होते हैं, कुछ ऐसी चीज़ों से बनाया जाता है जिससे कि ना आप इसको ग्रेट करोगे ना तो इसकी शार्पनेस बहुत तेज़ होती है। तो ये देखिए बस इस तरीके से आपको घिसते जाना है और आप देखोगे आपका जो पिलर है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगा सिर्फ एक टूथपेस्ट से। बाकी किसी जेल की, किसी साबुन की, किसी डिटर्जेंट की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और रिजल्ट फ्रेंड्स आपको दिखाई दे रहा होगा कितने अच्छे से ये क्लीन हो रहा है।
तो अगर आपको वीडियो फ्रेंड्स मेरी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट करिएगा और इसे प्लीज़ फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा ताकि ये टिप्स ना सभी के लिए यूज़फुल हो सके, क्योंकि ये ऐसी टिप्स है जो हर हाउसवाइफ को, हर लेडीज़ को, हर किसी को बहुत ज़रूरत पड़ता है। तो देखिए ये बहुत अच्छे से क्लीन हो गया। मैं आपके सामने इसको वॉश करके आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ कितना अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला है और मेरा जो पिलर है बहुत अच्छे से चमचमा के एकदम नए जैसा हो गया है। तो इस तरीके से आप भी घर बैठे अपने पिलर को क्लीन करिए और इसकी जो शार्पनेस है उसे तेज़ करिए। बिल्कुल भी क्या होता है, पिलर यूज़ करते करते ख़राब होता है तो हम उसे फेंक देते हैं कि इसमें धार नहीं है, बट जब आप इस तरीके से करोगे, इस टेक्निक को यूज़ करोगे तो आपके पिलर की धार भी तेज़ हो जाएगी, प्लस आराम से क्लीन भी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स भी किचन से रिलेटेड है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है, जब हम प्याज वगैरह छीलते हैं ना तो हमारे आंखों में बहुत आंसू आ जाते हैं और हम परेशान हो जाते हैं। तो जब भी आप प्याज को छीलें ना, आप उसमें ठंडा पानी डाल दें, ठंडा पानी नहीं है तो आप उसमें दो चार आइस डाल दें। अगर ज़्यादा आपको ज़्यादा क्वांटिटी में छिलना है फिर तो ये टिप्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। उसके बाद जब आप अपने प्याज को छिलोगे ना तो आप देखोगे कि जो प्याज है वो बहुत अच्छे से छिलाता है और बिल्कुल आंखों में आंसू नहीं आते हैं, क्योंकि ठंडा पानी और आइस डालने से क्या होता है, उसकी जो तीखापन होता है ना वो एकदम से ख़त्म हो जाता है। अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो आप ट्राई करना। दूसरा फ़ायदा ये होता है फ्रेंड्स, अभी इस समय गर्मियों का सीज़न है और गर्मी में अगर हम किचन में काम करते हैं तो हमको बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। तो आप फ़ैन के नीचे भी, टीवी देखते हुए भी ये काम करोगे ना तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी की आंखों में आंसू नहीं आएगा और आप बड़े अच्छे से प्याज को छील सकते हो, चॉप कर सकते हो। तो है ना बहुत ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। अब चलिए फ्रेंड्स मैं आपको प्याज को चॉप करने के दो तरीके बताऊंगी। पहली टिप्स ये है फ्रेंड्स, अगर आप बैचलर हैं, रूम में रह रहे हैं, आपके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं, आपको प्याज को चॉप करना है तो आप इस तरीके से धार वाला ग्लास ले लीजिए और इस तरीके से जब प्याज को आप चॉप करोगे ना बहुत अच्छे से प्याज चॉप होता है, एकदम बारीक बारीक, बिसी बिना किसी मेहनत के, और इसे हाथों को कटने का भी डर नहीं होता है। तो ये तरीका ना बहुत अच्छा है उन बच्चों के लिए जो हॉस्टल में रह रहे हैं और जिनके पास बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं, तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। अब दूसरा तरीका जो आप देखोगे ना फ्रेंड्स वो तो बहुत ही ज़्यादा Amazing है। उसके लिए बस आपको क्या चाहिए, हमें चाहिए उसके लिए पटेटो पिलर। तो फ्रेंड्स होता क्या है, मोस्टली हम प्याज के पकौड़े वगैरह बनाते हैं और प्याज के पकौड़े बनाने के लिए हमें लंबे लंबे स्लाइसेस की ज़रूरत पड़ती है। तो बस आप इस पोटैटो पिलर का इस्तेमाल करके देखना, इतने अच्छे से प्याज ना एक बराबर कटते हैं और अच्छे स्लाइस में कटते हैं। आप किसी को भी काटने के लिए दे दोगे ना तो फटाफट से वो इसको कट कर लेगा। चाकू से अच्छा आप इस इसका इस्तेमाल करके देखना, बहुत अच्छे से आपके जो प्याज है ना वो कट जाते हैं, वो भी एक बराबर कटते हैं।
और इसी तरह का कटिंग हमें चाहिए होता है प्याज के पकौड़ों के लिए। तो फ्रेंड्स, आज की दोनों टिप्स आपको कैसी लगी प्याज को कट करने की और प्याज को इस्तेमाल करने की, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके लिए वीडियो कहीं किसी पॉइंट पे यूज़फुल लग रहा है, आपको पसंद आ रही है, तो प्लीज़ ज़रूर से एक लाइक करिए और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके एक सब्सक्राइब करने से हमें बहुत सारी मोटिवेशन मिलती है। और ये जो पानी हम हैं, जो हमने पानी रखा है फ्रेंड्स, इसे आप बिल्कुल भी ना इधर उधर फेंकें, इसे आप प्लांट्स में डाल दें। पूरा रात भर पहले छोड़ दीजिए, फिर सुबह प्लांट्स में डाल दीजिए। प्लांट्स की ग्रोथ ना बहुत अच्छी हो जाती है। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स हमारी अगली टिप्स कौन सी है। अगली टिप्स के लिए फ्रेंड्स हमारे पास ये दवाई के पत्ते हैं, जिन्हें हम मोस्टली दवाई यूज़ करके फेंक देते हैं। दवाई के पत्ते के फ्रेंड्स मैंने बहुत सारे इस्तेमाल आपके साथ पिछले वीडियोस में शेयर किए हुए हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैंने बहुत सारी दवाई के रैपर्स के आपके साथ शेयर किए हुए हैं। तो ये इस्तेमाल फ्रेंड्स, अगर आपके सीज़र की धार कम हो गई है ना, तो आप क्या करना, इन पत्तों को ना कैंची से बारीक बारीक कट करना। आप थोड़ी देर बारीक कटिंग करोगे, आप देखोगे आपकी जो कैंची की शार्पनेस है काफ़ी अच्छी तेज़ हो जाती है। आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपकी जो सीज़र है ना वो बहुत अच्छी शार्प हो जाएगी, क्योंकि दवाई के पत्ते की जो कुछ इस एलिम कुछ मतलब इस तरीके से बनाए जाते हैं ना कि इसमें कुछ एल्यूमिनियम के पार्ट्स टाइप के होते हैं, जिससे कि ये बहुत अच्छे से हमारी सीज़र को धार कर लेता है। तो I hope ये टिप्स भी आपको यूज़फुल लगी होगी। और आप, आप फ्रेंड्स कोई भी टिप्स है ना, आप एक बार ट्राई करके देखना, तब आपको इसके रिजल्ट्स, उसके फ़ायदे, उसके जो भी है आपको पता चलता है। अदरवाइज़ देखने से ज़्यादा करने से कोई भी चीज़ हमें पता चलती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो मेरी बस यहीं तक थी। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपके पास कोई और अच्छी टिप्स है, कोई और अच्छा सजेशन है, तो प्लीज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा, मुझे अच्छा लगेगा। चलिए कल फिर मिलेंगे किसी न्यू वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ध्यान रखिए। And thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.